नमस्कार, फिर Paisa Bolta Hai में आपका स्वागत है। मैं अक्सर बात करता हूं कि आप किधर निवेश करो, किस स्टॉक्स पे खरीदो, किस सेक्टर को अवॉइड करो। लेकिन आज मैं ये बात करने के लिए आया हूँ, आप अपना फाइनेंसेस कैसे ठीक रख सकते हो। जो मध्यम श्रेणी की लोग को मैं जानता हूँ, ये सब अपने तनख्वाह को आता है, लेकिन वो तनख्वाह को इतना जल्दी खर्च कर देते हैं। सो महीने की पाँच या सात तारीख से ही उनके अकाउंट में कोई पैसा ही नहीं रहता है। सो सात तारीख से अगले महीने तक वो चेक की इंतज़ार में है। तो अंग्रेजी में इसको हम बोलते हैं पे cheque to pay cheque लिविंग। इसका कारण क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है कि लोग अच्छे अमाउंट कमाते हैं लेकिन इतने बुरी तरह से प्लान करते हैं कि उनके पास सातवें दिन के पास पैसा नहीं है। सिर्फ एक आदमी काम करने से भी नहीं होता। जिन परिवार में दोनों लोग भी काम करते हैं उसमें भी यही प्रॉब्लम है। मैं ऐसे लोग को जानता हूँ जो हस्बैंड एंड वाइफ मिला के दो तीन लाख कमाते हैं और उनमें कोई पैसा नहीं है और वो पे चेक टू पे चेक रहते हैं। उनके एक बड़ा मकान या बॉम्बे या चेन्नई या बैंगलोर पुणे में बड़े से फ्लैट में रहते हैं। उनके पास दो गाड़ियां हैं, ड्राइवर है, नौकर है, सब है, लेकिन पैसा नहीं है। तो जो सच्चे अमीर लोग होते हैं वो इतना शो ऑफ नहीं करते हैं। सो सच्चे अमीर लोग वो होते हैं जो अपने इनकम के अंदर ही रखते हैं और पैसा सेव करते हैं, पैसा को बचत करते हैं। अगर आपके पास दो तीन लाख का इनकम है तो आपको एटलीस्ट तीस परसेंट उस पर सेव करना चाहिए एक लाख रुपया में। ये मोहब्बत नहीं आना चाहिए, आप पे चेक टू पे चेक रहे। भगवान ना करें कि आपके पास कोई मेडिकल इमरजेंसी आ जाए, अब उसके लिए आपके पास पैसा नहीं है। मैं बहुत सारे लोग को जानता हूँ जिनकी परिवार की आमदनी दो तीन लाख होती है, लेकिन एक इमरजेंसी में दस या पंद्रह हज़ार निकालने के लिए बहुत मुश्किल होता है। उनके पास कैश नहीं रहता, गूगल पे नहीं कर सकते हैं, वो अपना क्रेडिट कार्ड निकाल के दे देते हैं। और इसी कारण क्रेडिट कार्ड में जो खर्च करते हैं वो बजट में नहीं है। क्रेडिट कार्ड में भी मिनिमम ड्यू पे करते हैं, नहीं तो उसको ईएमआई में बदल के उस पर भी इंटरेस्ट लेते हैं। अगर मैं पूछता हूँ, बोलते हैं इंटरेस्ट फ्री ईएमआई में पे कर रहा हूँ। आप ये कड़वा सच जाने, इंटरेस्ट फ्री ईएमआई का कोई चीज़ ही नहीं है। अगर आप पैसा नहीं दे, इंटरेस्ट ब्याज नहीं भर रहे हैं, जो सप्लायर ने आपको ये सप्लाई किया वो ज़्यादा प्राइस था आपको बेचकर कमीशन बैंक को दे रहा है, वो कमीशन नहीं, इंटरेस्ट फ्री ईएमआई आपको मिल रही है। अगर आप कैश में दे देते तो आपको कोई डिस्काउंट मिल जाता। तो अंग्रेजी में बोलते हैं there is no free lunch. आप इनको ठीक तरह से समझें, आपके पास कोई फ्री लंच नहीं है।
सो इन सबको ठीक करने के लिए मैं आज आपको सात स्टेप की प्लान बोलता हूँ। ये सात स्टेप इम्प्लीमेंट कीजिए, अपना ज़िंदगी को बेहतर कीजिए। पहला, आप एक रियलिस्टिक फाइनेंशियल प्लान बनना चाहिए। वो रियलिस्टिक प्लान कैसा बनना है? पहला, पिछले तीन महीने में आप अपना एक्सपेंसेस ट्रैक कीजिए कि, कि आपके पास कंप्यूटर है, एक्सेल शीट है, लेकिन कंप्यूटर एक्सेल शीट मत यूज़ कीजिए, कलम और पुस्तक यूज़ कीजिए। एक नोटबुक में हाथ से लिखिए कि कितना किधर खर्च हो रहा है। तीन महीने का खर्च लेके अगर हाथ से लिखते हैं तो हाथ तोड़ देगा, दर्द होगा हाथ में, क्योंकि कॉलेज के बाद आप कभी कलम ही इस्तेमाल नहीं किए होंगे और वो दर्द मसल मेमोरी में ट्रांसफ़र हो जाएगा। जब भी मैं किसी पूछेगा तो आप क्या याद रहेगा। सो आप स्पेंडिंग को ट्रैक कीजिए और वो स्पेंडिंग में ये लिखिए फजूल खर्च क्या है, वेरिएबल खर्च क्या है, फिक्सड कॉस्ट क्या है। फिक्सड कॉस्ट को आप इमीडिएटली कुछ नहीं कर सकते हो, लेकिन जो वेरिएबल कॉस्ट है उसकी कटौती हो सकती है। इलेक्ट्रिसिटी बिल की कटौती हो सकती है, बाहर खाने की कटौती हो सकती है, जो आप ग्रॉसरी की लिस्ट ठीक तरह से देखते हैं उसमें कटौती हो सकती है, इंटरनेट यूसेज में कटौती हो सकती है, पेट्रोल की यूज़ में कटौती हो सकती है। ये सब वेरिएबल कॉस्ट है। फिक्सड कॉस्ट क्या है? आपके घर की ईएमआई फिक्स कॉस्ट है, घर की रेंट फिक्सड कॉस्ट है, बच्चों की ट्यूशन फीस फिक्सड कॉस्ट है, बच्चों की स्कूल फीस फिक्सड कॉस्ट है। तो आप इसमें से बांट दीजिए फिक्सड कॉस्ट क्या है, वेरिएबल कॉस्ट क्या है। अगर आप अपना पिताजी या पेरेंट्स को पैसा दे रहे हैं वो फिक्सड कॉस्ट है, तो आप इन दोनों में बांट दीजिए और वेरिएबल कॉस्ट में ही कटौती हो सकती है। जब आप तीन महीने का एक्सपेंसेस देख के स्पेंडिंग पैटर्न निकाल के आप पहले ये प्लान कीजिए किधर से कटौती हो सकती है और वो तीस परसेंट पैसा किधर से आ सकता है। उसके बाद आपको एक रीजनेबल बजट बनाना चाहिए। मैं ये बोल रहा हूँ कि आप रीजनेबल और रियलिस्टिक बजट बनाएं। मैं पूछ रहा हूँ, मैं आपको कोस रहा हूँ, तो आप ये सोच कि कलम उठा के किसी बजट को लिखाना मत जिसको आप इम्प्लीमेंट ही नहीं कर सकते। जो रियलिस्टिक बजट होती है उसको आप इम्प्लीमेंट करना चाहिए। अगर आपके पास एक लाख की आमदनी हो तो आप दस हज़ार रुपया मिनिमम सेव करना पड़ेगा, आइडियली तीस हज़ार रुपया सेव करना पड़ेगा। तो आपको अपना एक्सपेंसेस सत्तर हज़ार में निकालना चाहिए। वो अगली दिन से नहीं होगा, अगले महीने से नहीं होगा, लेकिन ये साल में तो ज़रूर हो सकता है। पैसा एक बहता हुआ नदी नदी के जैसा है जहाँ पानी जाके समुद्र में मिल जाएगा। उधर उधर आपको चेक डैम बिल्ड करना है सेविंग्स हैबिट के ज़रिए, जहाँ से आप पानी को रोक सकते हो और एक पानी को तालाब में सेव कर सकते हो, बचत कर सकते हो। अगर आप नहीं किए तो आपके बुढ़ापे में बुरा दिन ज़रूर आएंगे।
अगर आप गवर्नमेंट कंपनी में भी काम कर रहे हो, लेकिन अगर आप 2004 के बाद ज्वाइन किए हो तो आपको कोई कोई पेंशन देने वाला नहीं है। मेडिकल साइंस में इम्प्रूवमेंट आ गई है, जो मेडिकल साइंस की इम्प्रूवमेंट के कारण और ज़्यादा दिन आप जीवित रहेंगे। लेकिन कैरियर तो आज दिन पर दिन शॉर्ट होती रही थी है। पचपन साल तक मेरा उम्र में आपका कैरियर ख़त्म हो जाएगी, उसके बाद आपको पच्चीस साल रहना है। अगर आज आपने बचत का कोई प्लान नहीं किया तो आपके बच्चों की मोहताज पर रहना, ज़िंदगी गुजारना पड़ जाएगा। ये तो किसी को ये नौबत नहीं आना चाहिए कि आप अपने बच्चों पे निर्भर हो। तीसरा पॉइंट मैं ये बोलता हूँ, अपना चेक डैम बिल्ड कीजिए, सेविंग्स बिल्डअप कीजिए। आसान काम नहीं है, बहुत दिन लगेंगे और ये बहुत दिन रहने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़े थोड़े का से काम कीजिए, एक पिगी बैंक लीजिए, हर दिन दस रुपया डालने के डिसिप्लिन लाइए, थोड़ा थोड़ा एक्सपेंस कट कीजिए, एक ईएमआई को जल्दी पेमेंट कीजिए, क्रेडिट कार्ड को ख़त्म कीजिए, क्रेडिट कार्ड को बाहर डाल दीजिए। ऐसे छोटे छोटे स्टेप्स लेके थोड़े थोड़े पैसा बचत कीजिए। एक थोड़ा सा सिप स्टार्ट कीजिए, बचत पाँच सौ रुपया निफ्टी में, पाँच सौ रुपया सेंसेक्स में, नेक्स्ट निफ्टी में। आपको ये पता भी नहीं हुआ का कि ये सेविंग्स हो रहा है। इसको हम बोलते हैं इनविजिबल सेविंग्स। फोर्स सेविंग्स कीजिए, इधर से शुरुआत कीजिए। लेकिन आप बिना डिसिप्लिन इतना साल रह चुके हो, अभी डिसिप्लिन डिसिप्लिन करना इतना आसान नहीं है। मैं खा पी के इतना मोटा बन गया, कल तो दुबला पतला नहीं होऊँगा एक ही दिन में, एक महीने में, एक साल में लगेगा पाँच साल की एफर्ट। वैसे ही आपको भी सेविंग्स में लाने के लिए तीन चार साल की एफर्ट होना चाहिए, तब जाके आप पैसा बचा सकते हो, तब जाके आप अमीर बनने का पहला स्टेप ले सकते हो। चौथा पॉइंट, हर महीने का बिल उसी महीने चुकाओ। ये मिनिमम ड्यू का प्लान छोड़ दीजिए, ईएमआई का प्लान डस्टबिन में डालो। जो इस महीने आपने खर्च किया उसी महीने में उसको पेमेंट करना ही है। क्रेडिट कार्ड यूज़ मत कीजिए, अगर करना है तो लिमिट में कीजिए और सारा पैसा ड्यू डेट में पेमेंट कीजिए। बाई नो पे लेटर की कार्ड्स आज भारत में बहुत पॉपुलर हो रही है, उसको यूज़ मत कीजिए। ये सब आपको डेट ट्रैप में लेके जाएगा। पांचवी पॉइंट ये बोल रहा हूँ, आप रिकरिंग एक्सपेंस जो आ रही है उसमें कमी लेने का, ये कमी करने का प्लान कीजिए। अपने ऑर्डिनरी बल्ब को सीएफएल बल्ब से बदलिए, एसी को फाइव स्टार एसी बनाओ, पावर सेविंग करो। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ। इंटरनेट के लिए शॉपिंग कीजिए, खोज कर फाइंड आउट कीजिए, शॉपिंग कर कर किधर से आपको चीप मिलेगी। ग्रॉसरी बिल महीने में एक बार स्पेंड कीजिए, सभी ऑनलाइन ऑफलाइन सभी जगह देख के सबसे चीप जो मिलेगा उसमें से कीजिए तो उधर से आपको बचत मिलेगा। अगर आपको कोई बिग आइटम बजट करनी है, जैसे एक सेल फोन खरीदनी है, लैपटॉप करनी है, तो ईएमआई में मत कीजिए, पैसा बच बच कर रखिए, एक साल के लिए, दो साल के लिए, उसके बाद लीजिए। अगर नई गाड़ी लेनी है ईएमआई मत में मत लीजिए। आज इकोनॉमिक सिचुएशन इतना बुरा है, कई लोग गा, गाड़ी लेके एक, एक साल में या दो साल में बेचते हैं। तो कार वाला डॉट कॉम है, बहुत सारे साइट्स हैं, आप सोचकर एक अच्छा कार, सेकेंड हैंड कार जो छः महीने या एक साल पुराना है उसको आधा दाम में लीजिए। नई गाड़ी और छः महीने की गाड़ी में कोई फ़र्क नहीं होगा, तो आपको आधे दाम में मिल जाएगा। मेरा यही आइडिया है, आप कर्ज में कुछ भी मत ले। अगर कर्ज लेना है तो आप डूब जाओगे। आज की समय में घर भी मॉर्गेजेस में मत लीजिए, घर का दाम ऊपर नहीं जाएगा अगली पाँच साल में। इंटरेस्ट रेट्स बढ़ेगा, इंटरेस्ट रेट्स बढ़ने से आपका मॉर्गेजेस मोर एक्सपेंसिव होगा, नए लोग नहीं आएंगे खरीदने के लिए। सातवीं और आखिरी पॉइंट, एक इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज बनाइए। मैं बोल रहा हूँ, मुझे मत सुनकर बना कीजिए, एक एक्सपर्ट को रखिए, एक्सपर्ट से बात कीजिए और उससे ये इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी बनाना शुरू कीजिए। तो मैं पहले स्टेप बोल दूंगा, एक एक ग्राम सोना पेपर गोल्ड कर खरीदना शुरू कीजिए, इंडेक्स फंड्स में शिफ्ट करना स्टार्ट कीजिए। यही पहले स्टेप्स होंगे। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद। नमस्कार, मेरा नाम AnandSrinivasan है और मैं एक Personal Finance कंसल्टेंट हूँ। मैं दो यूट्यूब चैनल चलाता हूँ Personal Finance के बारे में। एक मनी पेच तमिल में है। मेरे बहुत से दोस्त बोले कि मैं हिंदी में एक चैनल शुरू करूं, तो मैंने एक Paisa Bolta Hai नाम का एक हिंदी चैनल शुरू किया है। मैं पर्सनल निवेश के बारे में ही बात करूंगा। आप उसको सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। अगर आप हिंदी नहीं जानते हैं तो ऐसा करें, जो आपके दोस्त हिंदी जानते हैं उनको सब्सक्राइब करने के लिए आग्रह करें। धन्यवाद, नमस्कार।
का बारे में, शेयर मार्केट का बारे में हर दिन हम अपडेट करेंगे Paisa Bolta Hai Hindi चैनल में। आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।